हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज फिर Simple Interest का लेक्चर नंबर फोर स्टार्ट कर रहा हूँ और थोड़ा सा तबीयत खराब है, ठीक है ना। तो याद रखना, अच्छे से पढ़ाऊंगा, पढ़ाने में कोई कम नहीं होगी, भले उतना एनर्जेटिक सेशन ना हो पाए, लेकिन पढ़ाऊंगा ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है। तो आपका मैंने कल जो एक प्रीवियस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाया था कि कैसे आपको नंबर ऑफ डेज फाइंड करना है, बताया था ना। अब देखो उसी से आपका क्वेश्चन सीजीएल में पूछा गया, ध्यान देना, सीजीएल में क्वेश्चन पूछा गया था। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the SI on the, देखो क्वेश्चन आज का क्वेश्चन नंबर वन, आज का, आज क्लास का, उससे पहले मैं जितना करवाया उसको वन ही लिखता हूँ, आज से नया जब भी स्टार्ट करता हूँ वन लिख देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the S I on the S I on fourteen thousand six hundred, fourteen thousand six hundred from eleven May nineteen eighty seven to five September nineteen eighty seven, both they are excluded, both days are excluded, both day are excluded at five percent per annum, at five percent per annum is. अब इसमें क्या बोल रहा है कि आपका क्वेश्चन दिया गया है, कल मैं इससे एक क्वेश्चन करवाया था और आप बोला था कि फिर मैं इसके जब तक आपको इस क्वेश्चन के आदी नहीं हो जाओगे, आसानी से नहीं कर पाओगे, तब तक सिखाता रहूँगा। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि the S I on the fourteen thousand six hundred from the eleven May nineteen eighty seven to fifth September nineteen eighty seven both day are excluded, मतलब दोनों डेट को हटा दिया तो कैसे कैलकुलेट करोगे। तो पहला में देखो इलेवन मई, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, इकतीस दिन का होता है, इकतीस में से ग्यारह घटा दो, इकतीस। अब डेज यहाँ पर देखो क्या मई है, मई है ना, तो इकतीस में से ग्यारह घटा दो, कितना बचेगा, इकतीस में से ग्यारह घटाया तो बच गया बीस, मई में बीस डेज बचे। अब जून की बात करते हैं तो जून आपका कितना दिन का होता है, देखो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, तीस दिन का, तो तीस दिन इसका हो गया। जून के बाद क्या हो जाएगा, जुलाई, जुलाई कितने दिन का होता है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई, थर्टी वन डेज। अगस्त कितने दिन का होता है, थर्टी वन डेज। सितंबर, सितंबर हाथ काम नहीं करना किस किसी वजह से। सितंबर, ठीक है ना। अब सितंबर कितना दिन लेना है, तो मैं वहाँ पर हमेशा पाँच लेता था, लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि दोनों एक्सक्लूड करना है, तो आपका क्या हो जाएगा, फोर डेज हो जाएगा, ठीक है। अब ऐड करो कितना हो जाएगा, टोटल ऑफ टोटल डेज कितने हो जाएंगे, टोटल टोटल कितने हो जाएंगे, बीस, पचास, अब तीस, अस्सी, इक्यासी, इक्यासी और कितना हो जाएगा, इक्यासी और इकतीस कितना हो जाएगा, इकतीस और चार, एक सौ बारह, चार, सोलह, एक सौ सोलह हो जाएगा। टोटल नंबर ऑफ डेज कितने आ गए, वन सिक्सटीन डेज। अब क्या बोल रहा है, एस आई ऑन द इतना फ्रॉम इलेवन मई परसेंट। अब देखो क्या निकालना, Simple Interest निकालना है। बोल रहा है एस आई ऑन, किस पे एस आई चाहिए, फोर्टीन हंड्रेड। तो प्रिंसिपल आपका क्या है यहाँ पे है one four six double zero, rate क्या है आपका फाइव परसेंट, टाइम आपका क्या दे रखा है, टाइम कितना है आपका वन वन सिक्स डेज है। तो Simple Interest निकालोगे क्या, one four six double zero गुने पाँच बटा hundred into one one six into three sixty five, ठीक है, थ्री सिक्सटी फाइव करोगे, ठीक है ना। अब जो जो कटने वाला उसको काटते रहो, ठीक है। काटोगे तो Simple Interest की वैल्यू मुझे कैलकुलेट आज पता नहीं शरीर काम नहीं कर रहा फिर भी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। तो ध्यान देना आपका एस आई क्या हो जाएगा, three thirty two, Simple Interest आ जाएगा टू थर्टी टू आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है ना, टू थर्टी टू, ठीक है। ध्यान देना इसको, ठीक है, ध्यान देना इसको, बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है, आसानी से कर लोगे, ठीक है। तो इस पे बेस्ड अब कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा आप आसानी से कर सकते हो, कर सकते हो ना, कर सकते हो कि नहीं बता दो मेरे भाई, खो जाएगा ना। अब अब कितना भी डेट रखा होगा बस Simple Interest निकालना है, कभी प्रिंसिपल दे दिया कभी Simple Interest दे दिया, डेट ऐसे ही कैलकुलेट कर लोगे, समझ गए। चलो अब अगला क्वेश्चन देखो, अगला देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू आज क्लास का। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है देखिए, बोलता है a sum was kept four years, a sum was kept for, kept for four years at some rate, at some rate, at some rate of simple interest, at some rate of simple interest, if it were, if it were If it were kept at a kept at a three percent higher three percent higher rate three percent higher rate then what would what would have earn have earned, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया आपका सी एच एस एल में एटीन हंड्रेड मोर और एन टी पी सी में पूछा गया, ठीक है। More what is the value of sum, what is the value, what is the sum, बोला आपका सम क्या होगा वो बताना है, आपका सम क्या होगा वो बताना है, ठीक है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। A sum was kept for a four years at some rate of simple interest, मतलब आपका प्रिंसिपल जो है कुछ क्या चार साल के लिए रखा गया है कुछ Simple Interest के रेट पर, ठीक है ना। If it were kept at three percent higher rate, मतलब बोल रहा है कि पहले के मुताबिक थ्री परसेंट हायर रेट हो जाता है, then what will the earn the eighteen hundred more, मतलब eighteen hundred more what is the sum, तो सम क्या हो जाएगा। बहुत ही आसान है, बता दो जल्दी से, बता दो जल्दी से भाई, जल्दी से बता दो, आसान क्वेश्चन है, बताओ जल्दी से, आसान क्वेश्चन है। देखो अब क्या बोल रहा है, दे हैव अर्न अठारह सौ मोर, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से, a sum was kept for four years, ठीक है, चार साल के लिए, और रेट कितना लगा तीन, बारह परसेंट, टाइम आपका दे रखा है चार साल और रेट तीन दे रखा है, ठीक है। और कितना परसेंट मोर है, तो बारह परसेंट मोर है। क्यों ऐसे मैंने किया, यहाँ पर आपको निकालना सम है, सम ही निकालना है, लेकिन दोनों का डिफरेंस जो है आपका अठारह सौ दे रखा है, तो बारह परसेंट इज इक्वल टू क्या है अठारह सौ, तो चार तिहाई बारह और क्या हो जाएगा चार चक्का सोलह, चार पंचे बीस, जीरो, तीन से कटेगा कितना, पंद्रह या पैंतालीस, मतलब one percent is equals to एक सौ पचास, तो हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल क्या हो जाएगा, पंद्रह एक और जीरो, मतलब कि आपका सम क्या, सम मतलब प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, पंद्रह हजार। कितना हो जाएगा, पंद्रह हजार आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बता दो किसी को कोई तकलीफ हो गई, बताओ ना जल्दी से, किसी को कोई तकलीफ हुई क्या नहीं, बताओ। क्वेश्चन अच्छा था ना, जल्दी से नोट डाउन करो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। जल्दी से नोट डाउन करो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। जल्दी से नोट डाउन कर लो, जल्दी से नोट डाउन कर लो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नोट डाउन करो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। इसको रेज करते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री देखो आज की क्लास का। The amount of, the amount of, the amount of चार सौ कोई अमाउंट था बिकम्स कितना हो गया भाई, चार सौ अस्सी हो गया, चार सौ अस्सी हो गया। चार सौ कोई अमाउंट था वो चार सौ अस्सी हो गया at simple interest, at simple interest in four year, in four years if the rate is increase by two percent, if the rate is increased by 2%, अगर रेट 2% इंक्रीज कर दिया जाता है तो उसके बाद बोल रहा है क्या, per annum 2% per annum, ठीक है। Then what will the amount of, what will be the, what will be the, will be the amount, what will be the amount in the same period, in the same period, same period में अमाउंट क्या होगा सो बताना है। नहीं कर दोगे? बताओ जल्दी से, नहीं कर दोगे क्या? जल्दी से बता दो भाई, नहीं हो जाएगा आपसे। देखो अब, अब Simple Interest निकालोगे, 400, रेट कितना है, रेट आपका कितना है जल्दी बताओ, 2% इनके पी गुने आर क्या है, टी बटा में 100। Simple Interest कितना आ गया, 32 आ गया। यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं, दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है। बोल रहा है क्या 8% इंक्रीज कर रहा है, कर रहा है तो कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, 480 में 32 जोड़ दो। अब क्यों किया ऐसे, क्योंकि हम जानते हैं अमाउंट is equals to क्या होता है, principal plus S I. Principal कितना दे रखा है आपका, 480 हो गया और Simple Interest 32 हुआ, सो अमाउंट आपका 512 हो गया। आखिर कैसे, ये भी तो पूछ सकते हो आखिर कैसे। पहले आपका Simple Interest जो था वो 400 था, 400 था और वो 480 हो गया। At the Simple Interest in 4 year the rate is increase by 2%, मतलब 4 साल के बाद आपका रेट 2% बढ़ गया, तो कितना बढ़ा Simple Interest बताना पड़ेगा ना, तो बढ़ा कितना, 32। अब 32 बढ़ा तो अमाउंट is equals to होता है principal plus S I. Simple Interest 32 बढ़ा और आपका जो प्रिंसिपल था वो 400 से 480 हो गया, तो बस जोड़ दिया, अमाउंट निकल गया, बस हो गया सिंपल। अब इसमें भी कोई दिक्कत है किसी को बताओ, किसी को दिक्कत है क्या? किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो अब अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आप टेंशन ना लो, टेंशन ना लो मेरे दोस्त, अभी ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएगा ना जैसे आपकी जलजला आ, आ जाएगी। आप लोग को भाई क्या अब चलो नया कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन, चलो नया कॉन्सेप्ट, एक नया कॉन्सेप्ट फिर धांसू कॉन्सेप्ट, ध्यान से देखना उसको। एक नया कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन की बात करते हैं, नया कॉन्सेप्ट आप सीखने जा रहे हो, खुश हो जाओ थोड़ा सा, खुश हो जाओ थोड़ा सा। चलो देखो वो कॉन्सेप्ट, उस कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन कल करवाऊंगा, ध्यान देना। वो नया कॉन्सेप्ट पेपर में आता है ना, बहुत आसान होता है, उड़ा दोगे आप, ठीक है। ध्यान से, स्लो भले चल रही है लेकिन अपनी गाड़ी स्लो चल रही है, लेकिन सबसे बेहतर हम ही सीखेंगे, ठीक है। अब देखो तबीयत नहीं ठीक है इस वजह से थोड़ा स्लो लेके चल रहा हूँ, ज़्यादा टेंशन ना लो आप लोग, ठीक है। अब देखो जब धन, जब आपका धन, ध्यान से देखना, कॉन्सेप्ट देख लेना, जब आपका धन एन गुना बढ़, जब आपका जब आपका जब धन एन गुना बढ़ जाता है, चाहे एन गुना हो जाए, ठीक है, एन गुना हो जाए, ठीक है। अब मतलब कहने का अर्थात क्या है, एन गुना कहने का एन टाइम्स हो जाए, ठीक है, एन टाइम्स हो जाए तो ये तो आपका प्रिंसिपल है, ध्यान से प्रिंसिपल है, और ये क्या एंथ टाइम्स हो जाए, कितना एंथ टाइम्स हो जाए क्या, तो क्या निकल के आएगा भाई, अमाउंट। अभी नहीं समझो, मुझे पता है, अभी लिख रहा हूँ सो लिखो पहले। अब जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि simple interest is equal to amount minus principal, amount minus principal, ठीक है। अब simple interest is equal to amount आपका क्या हो जाएगा, एन टाइम्स हो गया तो एन पी हो गया। प्रिंसिपल से आपका अमाउंट जो हो गया एन टाइम्स हो गया, जो कि ये क्या हो गया, एन पी हो गया, और प्रिंसिपल पी है, तो simple interest is equal to common क्या ले लोगे, पी ले लोगे, पी ले लोगे तो क्या हो जाएगा, एन माइनस वन, क्या हो जाएगा, एन माइनस वन। अब ध्यान देना, ध्यान देना, ये एक फॉर्मूला याद करना है। दूसरा, अगर यहीं पर एसआई के जगह लिखोगे, इंपॉर्टेंट पहले ये पी गुने आर गुने टी बाई हंड्रेड बटा में P N minus one, P से पी कटा तो क्या हो जाएगा N minus one is equals to R T by hundred. ये दोनों फॉर्मूला एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जब आपका कोई प्रिंसिपल एन टाइम्स हो जाए, एन टाइम्स हुआ तो एन पी आपका अमाउंट हो गया, तो Simple Interest क्या हो गया, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। पता है हमें, क्यों ऐसे लिखो गुरुजी, तो हमें पता है अमाउंट is equals to होता है पी प्लस एस आई, तो S I is equals to क्या हो जाएगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो आपका अमाउंट अगर एन पी दे रखा है और पी प्रिंसिपल है तो S I is equals to P N minus one. जब आपका Simple Interest दे रखा होगा एन नंबर तो प्रिंसिपल निकल जाएगा। अगर वहाँ तक नहीं दे रखा होगा तो आप पी गुने आर गुने टी बाई हंड्रेड करके ये निकालोगे N minus one R T by hundred. अब देखो कहाँ पे यूज होगा, पूछोगे ना कहाँ पे यूज होगा, किस क्वेश्चन में आएगा। देखो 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 देखो, इधर का इरेज करूँ, करता हूँ, ठीक है, ध्यान देना, ध्यान देना। अब अब ध्यान देना, अब कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन देखो। यदि क्वेश्चन, यदि धन पाँच टाइम्स, पाँच टाइम्स हो जाता है, ठीक है, धन पाँच टाइम्स हो जाता है, रेट आपका दे रखा है टेन परसेंट, तो टाइम क्या होगा। अब हमने क्या आपको बताया, फॉर्मूला किस चीज का, सीधा मैंने बताया N minus one R T by hundred. N क्या है, पाँच में से एक गया, आर दस, टी कितना है आपका, टी नहीं दे रखा है, आर टी बाई हंड्रेड हो गया, दस से दस कट गया, तो चार गुने दस is equals to T, तो टी बराबर फोर्टी, कितना, चालीस साल। अगर यहीं पे क्वेश्चन, क्वेश्चन अगर कोई धन कोई धन सात गुना सात गुना अठारह साल में हो जाता है, अठारह साल में हो जाता है, रेट क्या होगा? फॉर्मूला है N minus one R T by hundred. सात में से एक घटाओ और आर के जगह कुछ नहीं है, टाइम आपका अठारह गुना हो रहा है, बटा में सौ हो गया, ये कितना हो गया सिक्स गुने हंड्रेड बटा में एटीन बटा में रेट, तो छतरी अठारह कट गया, तो rate is equals to thirty three one by three percent. बताओ तो ये कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा सो बताओ। बोलता हूँ ना कि एक कॉन्सेप्ट लेके चलूँगा, अभी कुछ और कॉन्सेप्ट बचे हुए, उसके बाद इंस्टॉलमेंट वाला है ना वो लेके जाएंगे, इंस्टॉलमेंट को उड़ा देंगे, टेंशन ना लो, जिगर में उतारेंगे मैथ। तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, इस वजह से मैं थोड़ा सा आराम से बोल रहा हूँ, जैसे ही ठीक होगी गर्दा उड़ाते चलेंगे, ठीक है ना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरे चैनल पे नए हो लाइक सब्सक्राइब और शेयर बिल्कुल ठोक दो, बार बार नहीं बोलने की जरूरत होगी। कमेंट से बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।